नमस्कार स्टूडेंट्स, अभी हम प्रयोजन मूलक हिंदी की एक्सरसाइज कर रहे हैं जिसमें आपको पहले पीडीएफ भेजी गई थी, उसमें संक्षिप्त उत्तर और टिप्पणी हम्म, इन दोनों की पीडीएफ भेजी गई है। जो आशा रखती हूँ आपने ये सब अपनी बुक में लिख लिया होगा, लेकिन आज से आपको ये जो एक्सरसाइज का वर्क है वो भी वीडियो के माध्यम से ही मिलेगा। तो जो इसके चार पांच वाक्य में उत्तर है वो यहाँ पे मैं एक्सप्लेनेशन कर रही हूँ और आपको इसी में से ही आपको नोट में लिखना है अभी वीडियो के माध्यम से ही, ठीक है। तो चार पांच वाक्य में फर्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी बोली हिंदी के आरंभिक विकास का परिचय दीजिए। जो उसका स्टार्टिंग में विकास कैसे हुआ उसका परिचय देना है। तो खड़ी बोली हिंदी का विकास 19वीं शताब्दी में हुआ था, मतलब नाइनटीन सेंचुरी में हुआ था उनका विकास। खड़ी बोली हिंदी का विकास 19वीं शताब्दी में हुआ, परंतु इसका प्राचीन रूप पुरानी हिंदी के नाम से दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में मिलता है। हम्म, वैसे खड़ी बोली हिंदी का विकास तो 19वीं शताब्दी में हुआ, लेकिन इसका जो प्राचीन रूप है वो पुरानी हिंदी के नाम से दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में मिलता है। शताब्दी यानी कि सेंचुरी। तेरहवीं शताब्दी के अंत भाग में अमीर खुसरो की पहेलियाँ मुर्कियाँ खड़ी बोली से मिलती है। हम्म, फिर तेरहवीं शताब्दी का जो अंत भाग था उसमें अमीर खुसरो की पहेलियाँ थी वो मुर्कियाँ और उस जो जो पहेलियाँ और मुर्कियाँ थी ना, हम्म, ये खड़ी बोली से पहेलियाँ मतलब पहेली और मतलब જોક્સ ને ઉખાણા ને એ બધા હોય ને આપણે પૂછીએ ગુજરાતીમાં આપણે જેને કહીએ એને પહેલિયા મુરકિયા કહેવાય, तो वो उनको खड़ी बोली से मिलती है। हिंदी के आरंभिक विकास में नाथों, सिद्धों तथा संतों का बहुत योगदान रहा। हम्म, हिंदी का जो आरंभिक विकास हुआ उसमें नाथ, सिद्ध तथा संतों का बहुत योगदान रहा। नामदेव, तुकाराम, नरसिंह मेहता तथा प्राणनाथ आदि संतों ने साहित्यिक हिंदी के विकास में विशेष योगदान दिया। हम्म, नामदेव, तुकाराम, नरसिंह मेहता तथा प्राणनाथ आदि संतों ने साहित्यिक हिंदी के विकास में विशेष योगदान दिया। इसी समय हिंदी का उपयोग तीर्थ स्थानों तथा वाणिज्य व्यापार में भी होने लगा। हाँ, फिर क्या हुआ, इन सब का उपयोग वाणिज्य और व्यापार में हुँ? मतलब जो व्यापार था उसमें भी इसका उपयोग होने लगा। इस प्रकार संपर्क भाषा के रूप में हिंदी का विकास हुआ। हाँ फिर धीरे धीरे इसका आगे बढ़ने लगा उपयोग। हाँ तो फिर इसका फिर विकास हो गया। स्टूडेंट वापस से एक पूरा क्वेश्चन आपको बोल देती हूँ। फ़र्स्ट टाइम है, इसलिए मैं रिपीट करती हूँ, फिर आपको हैबिट डालनी होगी। खड़ी बोली हिंदी का विकास 19वीं सदी में हुआ, परंतु इसका प्राचीन रूप पुरानी हिंदी के नाम से दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी में मिलता है। तेरहवीं शताब्दी के अंत भाग में अमीर खुसरो की पहेलियाँ, मुर्कियाँ खड़ी बोली से मिलती है। हिंदी के आरंभिक विकास में नाथों, सिद्धांतों तथा संतों का बहुत योगदान रहा। नामदेव, तुकाराम, नरसिंह मेहता तथा प्राणनाथ आदि संतों ने साहित्यिक हिंदी के विकास में विशेष योगदान दिया। इसी समय हिंदी का उपयोग तीर्थ स्थानों तथा वाणिज्य व्यापार में भी होने लगा। इस प्रकार संपर्क भाषा के रूप में हिंदी का विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन, स्वाधीनता आंदोलन में हिंदी का क्या महत्व था? हुँ? तो इसका आंसर है, स्वाधीनता मिलने से पहले हमारे देश में अनेक आंदोलन हुए। हुँ? स्वाधीनता मिलने के पहले हमारे देश में अनेक आंदोलन हुए। उनका नेतृत्व बंगाल में केशव चंद्र केशव चंद्र सेन और सुभाष चंद्र बोस, फिर महाराष्ट्र में लोकमान्य तिलक, गुजरात में दयानंद और महात्मा गांधी आदि नेताओं ने किया। हुँ? क्या महत्व था हिंदी का? तो स्वाधीनता मिलने के पहले हमारे देश में अनेक आंदोलन हुए थे। हुँ? फिर उनका नेतृत्व बंगाल में केशव चंद्र सेन और सुभाष चंद्र बोस ने किया। फिर महाराष्ट्र में लोकमान्य तिलक और गुजरात में दयानंद और महात्मा गांधी आदि नेताओं ने किया था। इतना ही नहीं, राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को अपनाने का आग्रह किया। इन्होंने क्या किया, इन सबने हिंदी, इन सब नेताओं ने हिंदी का ऐसे मतलब हिंदी का महत्व बढ़ाया, लेकिन इतना सिर्फ़ महत्व नहीं बढ़ाया, लेकिन क्या किया, राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को अपनाने का आग्रह किया। फिर स्वतंत्रता के आंदोलन में भी नारों की भाषा हिंदी थी। मतलब स्वतंत्र स्वतंत्रता के जो आंदोलन चल रहे थे उसमें जो सब लोग नारे लगा रहे थे, उसकी भाषा भी हिंदी ही थी। इस प्रकार स्वाधीनता आंदोलन को प्रभावशाली तथा व्यापक बनाने में हिंदी का ही प्रयोग हुआ। हुँ? क्या हुआ? फिर स्वाधीनता के आंदोलन में क्या हुआ? प्रभावशाली था, व्यापक बनाने के लिए हिंदी का प्रयोग होने लगा। वापस से इसको रिपीट करती हूँ कि स्वाधीनता आंदोलन में हिंदी का क्या महत्व था। तो स्वाधीनता मिलने पर, मिलने से पहले हमारे देश में अनेक आंदोलन हुए। उनका नेतृत्व बंगाल में केशव चंद्र सेन और सुभाष चंद्र बोस, महाराष्ट्र में लोकमान्य तिलक, गुजरात में दयानंद और महात्मा गांधी आदि नेताओं ने किया। इतना ही नहीं, राष्ट्रभाषा के रूप में हिंदी को अपनाने का आग्रह किया। स्वतंत्रता के लिए आंदोलन ने भी आंदोलन नारों की भाषा हिंदी थी। इस प्रकार स्वाधीनता आंदोलन को प्रभावशाली तथा व्यापक बनाने में हिंदी का ही प्रयोग हुआ। स्टूडेंट, ये सेकंड का आंसर यहाँ पे खत्म होता है। थर्ड क्वेश्चन है, हिंदी के जन व्यवहार के क्षेत्र में क्षेत्र कौन कौन से है? हम्म तो हिंदी के जन व्यवहार के क्षेत्र कौन कौन से है? तो इसका आंसर आपको टेक्स्ट बुक का पेज नंबर सेवनटीन पे जो पैराग्राफ है जन व्यवहार की हिंदी क्षेत्र, वो लिखना। थर्ड क्वेश्चन है, हिंदी के जन व्यवहार के क्षेत्र में अच्छा जन व्यवहार के क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो ये इस प्रकार के हैं, जो टेक्स्ट बुक का ये है, आपको टेक्स्ट बुक में से लिखना है कि सामाजिक संदर्भों तथा व्यवहारिक क्षेत्रों में प्रयोग होने वाली हिंदी के मौखिक तथा लिखित दो रूप मिलते हैं। कार्य क्षेत्र के अनुरूप इनका भी रूप अलग अलग होता है। जन व्यवहार की हिंदी के प्रमुख क्षेत्र निम्नलिखित है। जो आपको ये आठ टॉपिक है वो आपको आंसर में लिखना है। पहला टॉपिक है सरकारी अधिकारियों, कर्मचारियों और सामान्य जनता के बीच संवाद। सेकंड टॉपिक है सभा समारोह का संचालन। थर्ड टॉपिक है किसी सूचना की उद्घोषणा। फोर्थ टॉपिक है चुनाव प्रचार के व्याख्यान व्याख्यान सॉरी। फिफ्थ है किसी मैच या घटना का आंखों देखा हाल। सिक्स टॉपिक है समाचार लेखन या वाचन आकाशवाणी टेलीविज़न में। सेवन्थ टॉपिक है समस्या निराकरण हेतु विभिन्न विभागों, बैंक, पोस्ट ऑफिस या रेलवे आदि से संबंधित पत्र व्यवहार। और लास्ट टॉपिक है फिल्म आदि से संबंधित पत्र व्यवहार। इनकी शैली औपचारिक, अनौपचारिक या आत्मीय हो सकती है। तो ये थर्ड क्वेश्चन का आंसर था कि हिंदी के जन व्यवहार के क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो ये आठ टॉपिक आपको बुक में लिखने हैं। अभी आपको वापस से रिपीट करती हूँ, वीडियो में से ही सब कुछ लिखना है तो अच्छे से ध्यान देना और अच्छे से लिखना। यहाँ पर ये वीडियो, ये एक्सरसाइज का वीडियो पूरा होता है। अस्तु।